नमस्का दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल डाइत और फिटनेस में मैं हूँ आपकी होस्ट डाइटिशन अकांगशा आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अच्छे डाइजेशन के लिए यानि कि अच्छे पाचन के लिए कौन से कौन से पदात आपको लेने चाहिए बिना किसी देरी के शुरू करेंगे आज का हमारा वीडियो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है अगर आप मेरे चानल पे नए हो तो जल्ली से मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजे तो आज की वीडियो में सबसे पहला पदात है अद्रक अद्रक का स्वाद थोड़ा तेज होता है थोड़ा तीखा होता है इसलिए बहुत सारे लोग कभी गबार अद्रक नहीं खाते है या फिर खाना पसंद नहीं होता है लेकिन अद्रक हमारे पाचन के लिए बहुत ही ज्यादा आवश्यक होता है बहुत ही ज्यादा मदद करता ह कभी कबार constipation है या फिर gas है या फिर पेट के अंदर जो दर्द होता है उससे तुरंत राहत देने के लिए अद्रक बहुत ही ज्यादा मदद करता है तो इसलिए आपको आपके रोज के अहार में अद्रक का अच्छे से सामावेश करना है या फिर सोने से पहले अगर आप अद्रक का जो पानी होता है अद्रक का रस हम बोल सकते हैं वो लेते हो तो भी ये पाचन में बहुत जादा मदद करेगा बहुत सारे लोगों को constipation या फिर gas की problem हो जाती है उनके लिए ये रस बहुत ही ज़्यादा लाबदायक होता है तूसरा है साबुत अनाज तो साबुत अनाज जो होता है वो हमारे आहार का सबसे एहम हिस्सा है dietary fiber, B vitamin और बहुत सारे mineral से भरपूर होते है तो शरीर को अच् होता है वो हमारे पाचन के लिए काफी लाबदायक होता है उसी के साथ साथ हमारे शरीर का जो कोलेस्टरॉल होता है उसके नियंत्राण का भी काम करते है इसलिए साबुत अनाज का सामावेश एक अच्छे से आपको आपके आहार में करना है जितना ज्यादा हो सके उतना सा पाचन के लिए तीसरा पदात है हरी सबजिया तो जो लोगों को ग्लूटन इंटॉलरंस है यानि कि जो गेहू का आटा होता है या फिर ग्लूटन यो कोई भी पदात नहीं खापाते हैं उन्हें फिर फाइबर की मात्रा कहां से आएगी अपने शरीर में तो उनके लिए हरी स सब्जियों से भी बहुत ही अच्छी मात्रा में फाइबर मिलता है उसी के साथ साथ बाकी के जो पोशक तत्व होते हैं बहुत सारे विटमेंस और मिनरेल्स है वो भी मिलते हैं पालक जैसी सब्जिया अगर आप खाते हो तो हमारे पेट के अंदर का जो लाइनिंग होता है अंदर की जो वॉल होती है उसके सुरक्षा के लिए ये बहुत स्यादा मदद करता है इस प्रकार से हरी सब्जिया हमारे डाइजेशन में सुधार लाती है तो इसलिए ताजी-ताजी हरी सब्जिया जो होती है जो मौसमी सब्जिया होती है ऐसी सारी सब्जियों का एक अच चिया के बीच जो होते हैं उनमें भी काफी अच्छी मात्रा में पोर्शन होता है और सॉल्यूबल फाइबर का एक बहुत ही अच्छा सोर्स है तो कॉंस्टिपेशन जिन लोगों को है या फिर पाचन में तकलीफ है ऐसे लोगों के लिए बहुत अच्छा है लेकिन जादा मात्रा में इसका सेवन नहीं करना है क्योंकि अगर जादा मात्रा में इसका आप सेवन करते हो तो डाइरिया या फिर पेट में गड़बड़ी हो सकती है सही मात्रा में सेवन करना है और खास तोर पे अगर गर्मियों के सीजन में आप इसका सेवन करते हो तो आपके paint को ये ठंड़क देता है असरीटई भी कम करता है और बहुत ही अच्छा coolant है ये तो बहुत ही अच्छा रहता है पाच्वा पदाथ है केला केली के अंदर बहुत ही अच्छे मात्रा में potassium, starge और fiber पाया जाता है और बहुत ही जादा नरम होता है, पाचन के लिए भी अच्छा होता है, तो खास तोर पे जब भी पेट में कुछ गड़बड़ी हुई हो, तो उस समय खाने के लिए केला बहुत ही अच्छा परियाए है, पाचन के लिए बहुत जादा ये मदद करता है, छटा पदात है सौफ, तो जैसे कि आपको पता है, soft जो होती है, वो हमारे खाने में स्वाद लाती है, बहुत ही अच्छा मुखवास के तौर पे ये खाई जाती है, क्योंकि ये पाचन के लिए अच्छी होती है, इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में anti-inflammatory properties पाई जाती है, और पाचन में ये तो इसलिए ये रिवाज है कि खाने के बाद हम थोड़ी से soft खाते है, क्योंकि ये पाचन के लिए बहुत ही ज्यादा लाबदायक होती है, सात्वा पदात है सेब, सेब जो होता है, वो पेक्टिन नाम के fiber से भरपूर होता है, जो कि अपचन से हमारे शरीर का बचाओ करता है, और जैसे कि आपको पता ही होगा कि सेब के अंदर जो fiber होता है, तो बहुत सारी problems के लिए ये असरदार होता है, उसी के साथ साथ ये हमारे पाचन के लिए अच्छा होता है, खास तो और पे बच्चों के लिए अगर आप देखोगी, बच्चों की पेट में कुछ होते हैं, वो उन्हें भी दे सकते हो क्योंकि उनके पेट के लिए वो ज्यादा हैवी भी नहीं होते हैं, ज्यादा हलके होते हैं, तो उस कारण वो अच्छ से digest भी कर पाते हैं, और पाचन में जो भी गड़वड़ी हुई है, उससे दूर करने के लिए ये मदद करते हैं, आठवा पदात है पपीता, पपीता जो होता है उसके अंदर जो active compound होता है, वो पपेड नाम का एक enzyme होता है, जो की बहुत ही strong enzymatic activity करता है, यानि कि हमारे शरीर के अंदर पाचन के लिए जो enzymes की जरूरी होती है, उसमें से ये एक है, तो इसलिए ये बहुत ही अच्छी तरी के से पाचन के लिए हमारे शरीत की मदद करता है, नोवा पदात है HING, हिंग हमारे पेट के अंदर digestive enzymes की निर्मिती के लिए मदद करता है, लिवर के अंदर जो bile नाम का घटक होता है, उसकी निर्मिती के लिए ये मदद करता है, जो की ज़्यादा तोर पे अगर हम देखे तो fat यानि की वसा के digestion के लिए काफी जरूरी होता है तो इसलिए आप हींग का समावेश अपने रोज के आहार में एक अच्छे तौर पे कर सकते हो या फिर हींग की गोली भी आती है पाचक टाबलेट्स आती है कभी कबार उसका सेवन भी आप कर सकते हो लेकिन इन चीजों की थोड़ी आदत लग जाती है तो ऐसे नहीं होना चाहिए कि रोज आप खा रहे हो जब भी आपको थोड़ा लगे कि अपचन जैसा हो रहा है या फिर पाचन के लिए तकलीफ हो रही है ऐसे समय पे आप हींग की गोली या फिर सौफ ऐसे सारे मसालों का ऐसे सारे पदार्थों का सेवन जरूर कर सकते हो दस्वा और सबसे जरूरी पदार्थ है पानी तो पानी तो जरूर आवशक होता है हमारे शरीर के लिए शरीर में सबसे ज़्यादा अगर हम देखे तो जो भी टॉक्सिंस होते हैं शरीर से वो निकालने के लिए शरीर का तापमा नियंद्रित करने के लिए और हमारे पाचन के लिए ये काफी आवशक है क्योंकि अगर आप अच्छी मात्रा में पानी नहीं पीते हो तो डाइजर्शन की बहुत सारी प्रोबेम्स शुरू हो सकती है या फिर अगर पानी का सेवन आप सही मात्रा में करते हो तो आपको जरूर महसूस होगा कि आपका पाचन अच्छे से हो रहा है तो इसलिए पानी का सेवन भी अच्छी मात्रा में करना है और ये सारे पदाथ जो मैंने बताए उन में से भी कोई एक पदाथ आप जरूर ले सकते हो जब भी आपको पाचन के लिए तकलीफ हो तभी तो आज की वीडियो के लिए वस इतना ही दोस्तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा मैं अब आप से मिलती हो अगले वीडियो में एक नए विशर के साथ तब तक के लिए गुडबाई